Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Guys, इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं drifting car logo reveal intro, जैसा कि अभी आप देख पा रहे हैं। और इस intro को बनाएंगे अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से Kinemaster एप्लीकेशन के अंदर। इस intro को बनाना काफ़ी आसान है। वैसे मेरे जितने भी intro tutorial होते हैं वो बेहद आसान होते हैं, सिर्फ टेम्पलेट बेस्ड होता है। सो आज का intro भी बहुत ही आसान है, जिससे कि आप में से हर कोई इस intro को बना लेगा। सो इस intro को बनाने से पहले सबसे पहले आप Kinemaster का एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना प्ले स्टोर से या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से। इंस्टॉल करने के बाद सिंपली आपको इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस नजर आएगा। सो यहाँ पे आपको क्रिएट न्यू पे क्लिक करना है। Then आपको यहाँ से एस्पेक्ट रेशियो सिक्स टू नाइन लेना है। Then नीचे आपको यहाँ क्रिएट पे क्लिक कर देना है। आपके जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस नजर आएगा। सो यहाँ पे आपको इमेज एसेट्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करके सिंपली आपको यहाँ से ब्लैक कलर का इमेज सेलेक्ट करना है। Then आपको यहाँ कॉर्नर में क्रॉस पे क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ टाइमलाइन में ब्लैक कलर वाले इमेज को सेलेक्ट करना है। Then आपको यहाँ से इसकी लेंथ को बढ़ा के सेवन सेकंड तक कर लेना है। वेल, इमेज की लेंथ को सेवन सेकंड तक करने के बाद सिंपली आपको इस प्ले हेड को यहाँ स्टार्टिंग में लाना है। Then आपको यहाँ एरो पे क्लिक करके बैक हो लेना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ डिस्क पे एक लेयर का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करके सिंपली आपको यहाँ मीडिया पे क्लिक करना है। अब गाइज जैसे ही आप मीडिया पे क्लिक करेंगे आप अपनी डिवाइस की गैलरी में चले आएंगे। सो यहाँ से आपको अपने चैनल का लोगो ऐड करना है। सो चलिए यहाँ से मैं अपने चैनल का लोगो सेलेक्ट कर लेता हूँ। वेल, अपनी गैलरी से अपने चैनल का लोगो सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको यहाँ कॉर्नर में क्रॉस पे क्लिक कर देना है। Then आपको यहाँ से अपने लोगो की लेंथ को एक्सटेंड करके जितना बड़ा ब्लैक कलर का इमेज है उसके बराबर कर लेना है। इसके बाद गाइज आपको इस प्ले हेड को फिर से यहाँ स्टार्टिंग में लाना है। Then आपको फिर से यहाँ एरो पे क्लिक करके बैक हो लेना है। इसके बाद फिर से आपको यहाँ लेयर पे टैप करके मीडिया पे क्लिक करना है। अब जैसे आप मीडिया पे क्लिक करेंगे फिर से आप अपने डिवाइस की गैलरी में चले आएंगे। सो यहाँ से हम एक intro Template यूज करने वाले हैं। सो जो intro Template यहाँ पे मैं यूज कर रहा हूँ इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। फिर जिस तरह से यहाँ पे मैं ऐड कर रहा हूँ आपको भी ऐड करना है। वेल, ऐड करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा जो टेम्पलेट यहाँ पे हम यूज कर रहे हैं ये नॉन कॉपीराइटेड है, यानी कि इसको इस्तेमाल करने से आपके चैनल पर किसी भी तरीके का कॉपीराइट क्लेम या स्ट्राइक नहीं आएगा। बहुत सारे लोग इस बात को लेकर के परेशान रहते हैं, इवन मेरे को कमेंट भी करते हैं कि सर स्ट्राइक तो नहीं दे दोगे। तो मैं आप ही लोगों के यूज के लिए वहां पे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हूं, तो आप बेफिक्र होकर इसका इस्तेमाल कर सकते हो। सो चलिए यहां से मैं उस टेम्पलेट को यूज कर लेता हूं। वेल, अपनी गैलरी से intro Template सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको यहाँ कोने में क्रॉस पे क्लिक कर देना है। अब जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारा intro Template ऐड हो चुका है, बट ये पूरे स्क्रीन पे सही से सेट नहीं हुआ है। सो इसके लिए सिंपली आपको यहाँ राइट साइड में स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पे आपको स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करके सिंपली आपको इसे फुल स्क्रीन पे यहाँ से कर लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये पूरे स्क्रीन पे सही से सेट हो गया है।
अब गाइज इतना करने के बाद सिंपली आपको यहाँ एरो पे क्लिक करके बैक हो लेना है। देन गाइज आप यहाँ पे देख पा रहे हैं intro Template के अंदर एक ग्रीन कलर दिख रहा है, जहां पे हमारा लोगो आएगा और हमें इस ग्रीन कलर को रिमूव करना है। सो ग्रीन कलर को हटाने के लिए सिंपली आपको यहाँ राइट साइड में नीचे आना है। सो आपको यहाँ पे क्रोमा की का ऑप्शन मिलेगा जिसका हम इस्तेमाल करेंगे इस ग्रीन कलर को रिमूव करने के लिए। सो सिंपली आपको इस पर क्लिक करके इसे इनेबल कर देना है। अब कि जैसे आप इनेबल करेंगे बाय डिफॉल्ट यहाँ की कलर में ब्लू कलर होने की वजह से ब्लू कलर रिमूव होगा, बट हमें इस पर क्लिक करके ग्रीन कलर रिमूव करना है तो यहाँ से हमें ग्रीन कलर को सेलेक्ट कर लेना है। देन आपको यहाँ राइट पे क्लिक कर देना है। अब कि जैसे ही आप ग्रीन कलर सेलेक्ट करेंगे आप देख सकते हैं सिर्फ और सिर्फ यहाँ से हमारा ग्रीन कलर रिमूव हुआ है और जहाँ से ग्रीन कलर रिमूव हुआ है वहीं पे हमें अपने लोगों को अच्छे से साइज एडजस्ट करके लगाना है। सो हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ एरो पे क्लिक करके बैक हो लेंगे, दोबारा टैप करके बैक होंगे और फिर यहाँ से हम अपने लोगों को टाइमलाइन में सेलेक्ट कर लेंगे। लोगों को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से हम लोगों की साइज को छोटा करेंगे कुछ इस तरीके से और ड्रैग करके जहाँ पे गैप है, जहाँ पे पहले ग्रीन कलर था, वहीं पे हम अपने लोगों को अच्छे से प्लेस कर देंगे। सो गाइस जैसा कि अभी आप देख पा रहे हैं हमारा जो लोगो है वो अच्छे से यहाँ पे प्लेस हो गया है। सो लोगो को कुछ इस तरीके से प्लेस करने के बाद आपको इस प्ले हेड को 1.6 पे लाना है। यहाँ 1.6 पे करने के बाद सिंपली आपको यहाँ लेफ्ट साइड में एक चाबी का आइकन दिखेगा, इस पे क्लिक करना है और देन आपको यहाँ पे प्लस वाले साइन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप प्लस वाले साइन पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं जहाँ पे प्ले हेड यानी कि लाल कलर की डंडी है वहाँ पे एक डॉट क्रिएट हो जाएगा। ऐसा करने के बाद सिंपली आपको इस प्ले हेड को आगे की तरफ मूव करना है और यहाँ आखिरी में ला लेना है। इतना करने के बाद सिंपली आपको फिर से यहाँ प्लस वाला आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ से हमें अपने लोगों को थोड़ा सा बड़ा करके और जो गैप क्रिएट किया है आ, हमारे प्ले हेड को मूव करने के बाद से, तो वो गैप को हमें लोगों को जूम करके सही से एडजस्ट कर लेना है। सो इतना करने के बाद सिंपली आपको यहाँ एनिमेशन वाले एरो पे क्लिक करके बैक हो लेना है। देन आपको फिर से यहाँ एक बार टैप करके बैक हो लेना है। यहाँ पे जो हमारा लोगो एनिमेशन है वो रेडी हो चुका है, बस आखिरी काम रह गया है जो कि हमें यहाँ पे अपने चैनल का नेम ऐड करना है। सो नेम ऐड करने के लिए सिंपली हम क्या करेंगे, इस प्ले हेड को कुछ इस वाले पॉइंट पे लाएंगे 4.5 पे, और 4.5 पे लाने के बाद सिंपली हम यहाँ लेयर पे टैप करेंगे, देन यहाँ टेक्स्ट पे टैप करेंगे। अब गाइज यहाँ पे आपको चैनल नेम टाइप कर लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पे अपने चैनल का नेम टाइप कर लिया। नेम टाइप करने के बाद सिंपली आपको यहाँ ओके पे क्लिक करके सिंपली आप इस नेम को ड्रैग करके यहाँ नीचे लाएं और अच्छे से लोगों के नीचे प्लेस कर दें। वेल, अपने चैनल नेम को लोगों के नीचे प्लेस करने के बाद हम क्या करेंगे, जो हमने नेम ऐड किया इसके अंदर एनिमेशन ऐड करेंगे ताकि हमारा नेम भी एनिमेशन के साथ आए। सो इसके लिए सिंपली आपको यहाँ राइट साइड में इन एनिमेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और सिंपली आपको यहाँ से फेड को सेलेक्ट कर लेना है। फेड वाला एनिमेशन के अलावा भी आप जो चाहे यहाँ से एनिमेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से बैक हो लेंगे, देन यहाँ से जो हमारे टेक्स्ट की लेंथ है उसे इस तरीके से छोटा करके बाकी क्लिप के बराबर कर लेंगे। अब गाइज यहाँ पे जो हमारा intro है वो कंप्लीटली बन चुका है। चलिए मैं आपको इसे एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ।
सो गाइस, जैसा कि आपने देखा हमारा intro कितना ज़बरदस्त बना है और वह सबसे बड़ी बात है कि इस intro को बनाना कितना आसान था। सो intro बन जाने के बाद intro को सेव करने के लिए सिंपली आपको यहाँ कोने में एरो पे क्लिक करना है। देन आप यहाँ से जिस भी रेजोल्यूशन में चाहे इस intro को सेव कर सकते हैं। अच्छी क्वालिटी के लिए बिट रेट को हाई रखिएगा। देन आपको यहाँ नीचे सेव एज वीडियो का ऑप्शन मिलेगा, जिस पर क्लिक करके आप इस वीडियो को अपनी गैलरी में सेव कर सकते हैं। सो गाइस, होप कि अब आप भी अपने यूट्यूब चैनल के लिए कुछ इस तरीके का intro बनाना सीख गए हैं। सो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नया है तो ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। सो चलिए मिलता हूं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।